लेको लो देखे राम मंदर के अंदर की तस्वीरे आपने देखी क्योंकि जतनी उच्छुकता आपको दिपोटसफ की है हम जानते हैं कि उतनी ही ज्यादा उच्छुकता आपको राम मंदर को लेकर भी है कि भव्य राम मंदर अगर बन रहा है तो ये अंदर से कैसे दिखता ह एक्स्क्रूजिव तस्वीरे आपने देखी राम मंदर के अंदर की कि आज राम मंदर में भी दिपोज सब का जो त्योहार है वो किस तरीके से मनाया जा रहा है लेकिन घाट पर भी माहौल कुछ ऐसा ही है और यहां पर हर कोई अपने अपने अदाज में आरादे को याद कर रहा है ऐसे ही एक बच्चे से मारी मुलाकात हुए क्या ना में अपका अभीना वरोडा अच्छा आप क्या गाकर सुनाने वाले हैं अभी आप भजन काते वे नजर आ रहे थे हाँ जी हाँ जी क्या सुनाएंगे मैं आपको भजन सुनाओंगा राम जी के बारे में बताओंगा तो भजन सुना दीजी तेरी मरजी का मैं हूँ गुदाम मेरे अजबिर राम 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 जैराजा राम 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 जैसी ताराम भगत के वश में हैं भगवान भगत मुर दिवा दे की वो रोज ब्रिंदा बन रोदे क्रिश्न को दल्जा समझे वो क्रिश्न को दल्जा बोदे शाम के प्याड में पागल हुई वो शाम दिवानी अगर भजनू में लागे वो छोड़ दे दाना पानी प्यार करन वो दागी उनसे अपने पूत्र समान भगत के वश में हैं भगवान वो दिन में भाग के देखे वो रात में जाग के देखे कभी अपने कमरे से वो शाम को जांक के देखे यही जैश्री राम और जैश्री राम की बातें आज सिर्फ और सिर्फ आयोध्या में सुनाई दे रही हैं आयोध्या का यह जो दिपोध्सव है यह अब आप कह सकते हैं कि अपने चरम पर पहुंच चुका है क्योंकि दिये अब लगभग जलते हुए नजर आ आज एक दिपावली है और एक दिपावली का इंदजार 22 जनवरी का मैं ममलक को फिलकुल देखिए आयोध्या रही है बहुत ही सुन्दर ये वर्द रिकोर्ड मेंदा है जी कितना अलोके ग्रिश्य है आयोध्या राम नगरी में सबसे बड़ी दिवादी में नाई जा रही है पिलकुल देखिए बड़ा बौका है और इस बड़े मौके पर किस तरीके से दिवाली का जो त्योहार है वो मनाया जा रहा है वो लगातार आप तस्वीरों में देख रहे हैं एक बर फिर से आई ये तस्वीरों पर ही फोकस करते हैं और तस्वीरें दिखाते हैं क्योंकि जाद शब्दों से ज्यादा हमारे बोल से ज्यादा आट